नमस्ते भारत हम बलराम किशान हैं बड़वानी मध्यपरदेश हैं और आपको लिए चलते हैं किशान पाटशाला पे आंदर प्रदेश अनन्तापूर वेद भाई की दजर पड़ी एक गन्ने के जूस के सेंटर पर क्या सूपर जगा है पूरा का पूरा एक आउटलेट खोल करके किसान पुत्र बैठे हैं यहां पर गन्ने का जूस पिलाते हैं पूरा आप यह स्लोगन पढ़िए पूरे भारत के लिए में यह बना रहा हूं किसान पूत्र क्या-क्या कर सकते हैं उनका मुबैल नंबर है सारी कुछ डेटेल्स है आई यह कैसा जूस बना रहे हैं यह देखते हैं नमस्ते भाईया जी अंदर जाएं यह मसीन पूरा तीन चाहिए यह जूस के रेड भी लिखे हुए है इनके यह आपकी भासा समझ में आएगी नहीं पूरे भारत को आपको हिंदी या इंग्लिस में बतलाना पड़ेगा हमें यह जूस के फ्लेवर कौन-कौन से है इसी सारी चीजे कर दो हिंदी में है पोदीना में है अधरक में नीमभु के साथ है सभी के फ्लेवर अलग-अलग है कि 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 हो पर से डालते चीप और नीचे निकलता है जूस और यह इंग्लिस वाले मित्रों के लिए यह पूरा चार्ट है यहां पर समझ सकते हैं Health of Benefits in Concerning can juice regularly Yes, यह से दबाएंगे अभी यह गया अंदर juice निकालने के लिए और यह निकला juice बाहर और यह नो आईज है अगके गन्ना फ्रीज में रखा है जो ठंडा रहता है यह गन्ने के पीस है और इसमें बर्फ नहीं डालते हैं और यह पूरी मसीन है और इस तरह से उसको आपरेट किया जाता है मोटर पंप से अच्छा यह फ्लेवर भी अलग सो डाल सकते हैं मुझे नहीं चाहिए अच्छा यह पूरा हिला करके भी देंगे ऐसा नहीं है अच्छा यह जो पर ही रहेगा नहीं तो इलेगा नहीं तो एक में डालना एक को छोड़ें कि आई यह मेरे साथ गन्ने का जूस पीजी आप भी कि आपने कुछ इसमें फ्लेवर दिया है अधरक का है आप बेटी है मैं बढ़वानी मद्यपरदेश्चे हूं और आप अगर गूगल करेंगे किशान पाठशाला किशान पाठशाला या यूट्यूब पर जाएंगे किशान पाठशाला तो हमारा डिटेल्स मिलेगा तो थ भ्रव यूस में पर अमारत सुनना चाहता है आपको यह घन्य काजूश केसे चालू किया क्या कर रहे है कैसे विचार आया क्या इसमें बेनिफिटस है différentes है तो पहले यह चाट दिया है हां डिटेम्स ऐर मेर heeft हर्च करकिए ह। तो यह तो दूसरा भी है जानमे औरे गंगडी और को राइट सेट में होलेगा लेंगा और कोट्रोड में भी एक अपनी है एक मैंने हुआ यहां पर आके चल रहा है सारा क्लिंग कितर की लेकर आता हूं यह एक गिलास जो आपने दिया 210 ml का यह कितने का है 20 रुपया का है 20 र गर्फ न शकर ओनली जूस है यह वाई चंदीगड में डिवांड है एक एक ग्लास और पिलाओ हमारे मित्र हैं जो याद करते हैं एक तो मैंने पिया मेरे लिए अब मैं पी रहा हूं मेरे मित्रों के लिए उनको अभी टेस्ट जाएगा कि अभी फ्लेवर चेंज कर लो अभी एक फ्लेवर आपके हिसाब से चेंज करके बनाओ एक अद्रग का बनाया था अभी दूसरा बनाओ यह कॉंसेप्ट पूरे भारत के किसान बच्चे अपने अपने शहर गाओं में अपना सकते हैं और एक यह फ्रीजर है जिसमें गन्ना रखा हुआ है उपर फ्लेवर रखे हुए हैं पोदिना अद्रग हल्दी नीबू और इसमें एक फ्लेवर मित्र हमने लिया था पाइनेपल के साथ जूस मुझे अच्छा टेष्टी लगाता है यह मसीन हम प्लेगे है उसमें मुझे उसमें कुछ लग सकता है और इसमें बोटल के रेट है अच्छा हमें आपका प्रोजेक्ट लगाना हो आपसे मसीन चाहिए यह तो कैसे कोई है की जिस कोई है इनका कॉंटेक्ट नंबर है इनकी प्राइज है इनकी डिटेल्स है यह इनका एड्रेस है और यह डिटेल्स है इनकी यह कॉंटेक्ट नंबर है यह कॉंटेक्ट नंबर 9731194981 यह कॉंसेट्ट समझ में आया है मुझे यह कॉंसेट्ट समझ में आया है मुझे नो आइस गाई, वाटर, शुगर, प्रेशुगेटिव, कुछ नहीं, ओनली जूस इस ही का तो कहते है बही है ओनली जूस आपका नाम क्या है? रंजीट, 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 या," रंजीट», ओके रंजीट जी के हाँ पर है हम अननतापुरहम मेंं बहुत ही खुबसूरत सहर है और ऊ다가 सा राजिस्तान जैसा feeling आ रहा है, हाज राईस्थान में जैसे dry dry, सुखा सुखा ऐसा फिलिंग आ रहा है कि भाया बोटल भी दे रहे हैं साथ में नेच्छरल ओरिगनिरिटी इसी को कहते हैं यास यह बोटल बन गया है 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 हुआ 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 सिल्ड बोटल है अभी आप सील फॉलोगे एक एक ग्लास हमें पिलावी दो यहां पर रिपिट थैंक यू